Hello everyone, welcome to commerce spirit the CS। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल यानी कि EMRS vacancy 2023 के बारे में। इसमें टीचिंग एंड नॉन टीचिंग दोनों तरीके की वैकेंसीज आपको देखने को मिलेगी। अगर आपका B.Ed complete होगा, अगर आपने PG complete किया होगा तो आप टीचिंग एरिया को भी ट्राई कर सकते हैं। इस वीडियो में पर्टिकुलरली हम लोग फोकस करने वाले हैं जो अकाउंटेंट्स की जॉब आई है। अगर आपने B.Com किया हुआ है, कंप्लीट आपका है, तो आप इस वीडियो को देख सकते हैं। अगर आपको इंटरेस्ट आता है या फिर अगर आप तैयारी कर रहे हैं, अपनी तैयारी को चेक करना चाहते हैं, या आपको लगता है कि इसमें अगर आप प्रिपरेशन करेंगे तो वो निकल सकता है, तो आप इस जॉब को अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो को एंड तक देख लीजिएगा, समझ में आएगा तो उसके हिसाब से आप अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले EMRS क्या होता है, तो ये एक ऑटोनोमस ऑर्गेनाइजेशन है under ministry of tribal affairs, government of India. Government of India के अंदर एक काम करने वाला ऑर्गेनाइजेशन है। जैसे आपने नवोदय के बारे में सुना होगा, केंद्रीय विद्यालय के बारे में सुना होगा, वैसे ये है। फुल फॉर्म है आपका एकलव्य मॉडल रेजिडेंशियल स्कूल और इसका मेन फोकस क्या है, free education to ST students. जो स्केड्यूल्ड ट्राइब्स के चिल्ड्रेन होते हैं उनको क्लास 6th से लेकर के 12th तक फ्री एजुकेशन देना, उनका ओवरऑल डेवलपमेंट करना, क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड करना। नेक्स्ट इसमें कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। आपका एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुका है 28 या 29 जून से ही। लास्ट डेट क्या है आपका, 31 जुलाई रात के 11:50 तक आप अप्लाई कर सकते हैं। तो 31 जुलाई का वेट मत करिएगा, अगर आपको इंटरेस्ट आएगा तो आप इसको अप्लाई कर दीजिएगा, क्योंकि उस टाइम पे सर्वर बिजी हो जाता है और एप्लीकेशन जल्दी सबमिट नहीं हो पाते हैं। एप्लीकेशन फ़ीस प्रिंसिपल और PGT 2000-1500 है। नॉन टीचिंग स्टाफ के लिए आपका 1000 फ़ीस है। तो अगर आपको लगता है कि आप अफोर्ड कर सकते हैं तो ज़रूर अप्लाई कर दीजिएगा। एडमिट कार्ड हो गया, डेट ऑफ एग्जामिनेशन हो गया, आंसर की हो गया, क्वेश्चन पेपर हो गया, और भी जो भी इंफॉर्मेशंस हैं वो सारी आपको NESTS की वेबसाइट पे देखने को मिल जाएंगी। सरकारी result.com पे भी आपको ये देखने को मिल जाएगा। जो ड्यूरेशन ऑफ एग्ज़ाम है, अगर टीचिंग स्टाफ के लिए अगर अप्लाई करते हैं तो 180 मिनट है, नॉन टीचिंग के लिए करते हैं तो 150 मिनट के लिए है। तो यहाँ अकाउंटेंट्स की बात हो रही है जो कि नॉन टीचिंग स्टाफ है, तो ये क्या होगा, 150 मिनट का एग्जामिनेशन होगा। सेंटर ऑफ एग्ज़ाम क्या होगा, जैसे ही एडमिट कार्ड में आपके लिखा होगा उस हिसाब से आपका सेंटर जाएगा। नॉन टीचिंग स्टाफ में टोटल vacancy आपकी है 1493, 1493 का। अकाउंटेंट्स की अगर हम लोग बात करें तो अनरिजर्व्ड में 147 है, EWS में 36 है, OBC में 97 है, SC में 54 है, ST में 27 है, 5 है आपका OH में और 4 है HI में, अदर्स में 5 है। तो टोटल ये vacancy हो जाती है 361 की। तो vacancy अच्छी खासी है, प्रिपरेशन अगर आप अच्छे से करें तो ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है। अगर आप जस्ट B.Com complete किए हैं और आपको लगता है कि आपका अकाउंट्स में अच्छी पकड़ है, टैक्सेशन में अच्छी पकड़ है, तो आप आराम से इसको अप्लाई कर सकते हैं। 50 से 60 हज़ार के जॉब पे स्केल इसका है, तो बहुत कम नहीं है अगर आप स्टार्ट करना चाहते हैं इसके लिए, या फिर आपको जॉब की नीड है तो आप इसको स्टार्ट कर सकते हैं।
नॉन टीचिंग स्टाफ, यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं अकाउंटेंट्स की। तो एलिजिबिलिटी क्या है, बस एक चीज़ चाहिए, बैचलर डिग्री इन commerce. अगर आपने b.com complete किया है तो आप एलिजिबल हैं। मैक्सिमम एज लिमिट क्या है, 30 साल। 31 जुलाई 2023 तक आप 30 साल के उसके ऊपर नहीं होनी चाहिए। मैक्सिमम एज लिमिट है आपकी 30 ईयर्स की और एज रिलैक्सेशन मिलेगा OBC, SC, ST and EMRS employees के लिए। एग्ज़ाम का पैटर्न क्या है, तो पेन पेपर मोड है, यानी कि ऑनलाइन नहीं है, ऑफलाइन एग्जाम होगा। OMR sheet पे एक क्वेश्चन अगर आप सही करते हैं तो एक मार्क्स आपको मिलेंगे। अगर आप क्वेश्चन गलत करते हैं तो 0.25 की नेगेटिव मार्किंग है। तो ये भी बहुत फ़ायदे वाली बात है। अगर आप अच्छी तरीके से तैयारी करते हैं तो मैक्सिमम क्वेश्चंस आप करेक्ट करके और एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकते हैं। और सिर्फ एग्ज़ाम ही है, इसमें इंटरव्यू वगैरह नहीं है। रही बात सिलेबस की, तो सिलेबस को टोटल 5 पार्ट में डिवाइड किया गया है। पार्ट 1 में है आपका रीजनिंग एबिलिटी, 20 नंबर के क्वेश्चंस होंगे, 20 क्वेश्चंस हैं और टोटल 20 मार्क्स का, यानी कि एक क्वेश्चन एक नंबर का। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड 30 क्वेश्चंस रहेंगे, 30 नंबर का। लैंग्वेज में हिंदी और इंग्लिश रहेगा, 10 नंबर का हिंदी, 10 नंबर का इंग्लिश, टोटल 20 मार्क्स का। पार्ट 4 में आपका basic of computer, general awareness and current affairs, ये टोटल 20 क्वेश्चंस होंगे 20 मार्क्स के। और सब्जेक्ट नॉलेज, अगर अकाउंटेंट्स का है तो टैक्सेशन से रिलेटेड हो गया, अकाउंटेंसी हो गया, बजटिंग हो गया, ऑडिटिंग है, फाइनेंशियल मैनेजमेंट है, ये सारे आपके टोटल 40 क्वेश्चंस रहेंगे सब्जेक्ट से रिलेटेड 40 मार्क्स के। तो आपको मिलता है टोटल 130 क्वेश्चन। समय आपको मिलेगा टोटल 150 मिनट, यानी कि 2.5 आवर्स मिलेंगे आपको क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए। और इसमें यह भी नहीं है कि पहले आप इस 20 क्वेश्चन को करिए तभी आप आगे बढ़ सकते हैं, कोई लिमिट नहीं है। आप किसी पार्ट में 20 मिनट लगा सकते हैं, किसी में 50 मिनट लगा सकते हैं। टोटल आपको समय दे दिया गया है 150 मिनट, आप जैसे भी करके क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हैं। तो ये आपका सिलेबस हो गया। सिलेबस जो भी इससे रिलेटेड इन्फॉर्मेशन है, जो PDF मेरे पास है उसको मैं टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगी। टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, आप जा करके वहाँ से चेक कर सकते हैं और सिलेबस को डिटेल में वहाँ से देख लीजिएगा। और भी सारी चीज़ें इसके अंदर हैं कि जैसे अगर आपको रीजनिंग एबिलिटी पढ़नी है तो रीजनिंग में क्या क्या आपको पढ़ना है, क्वांटिटेटिव में क्या क्या पढ़ना है, तो वो सारी चीज़ें उसमें दी हुई हैं, तो आप वहाँ से जा करके देख लीजिएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और प्रिपरेशन रहे या ना रहे, आप अप्लाई करके उसके बाद प्रिपरेशन स्टार्ट कर सकते हैं, अपने आप को चेक कर सकते हैं एक बार अप्लाई करके। तो अगर आपके पास डिग्री है तो फिर उसको वेस्ट करने का कोई मतलब नहीं है, और अगर आप फ्रेशर भी हैं तो भी आप चाहें तो इसको अप्लाई कर सकते हैं। अपने आप पे कॉन्फिडेंस आता है अगर आप उस फील्ड में उतरते भी हैं। जो लोग 2-4 साल से 5 साल से तैयारी कर रहे हैं और आप फ्रेशर हैं और 130 क्वेश्चन में से अगर 100 क्वेश्चन भी कर लेते हैं, 50 क्वेश्चन भी कर लेते हैं, अपने दम पे वो सारी चीज़ें करते हैं, तो आपके लिए वो कॉन्फिडेंस का बूस्टअप रहेगा। तो आप अप्लाई कर सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। चैनल पे नए होंगे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।